नमस्कार, Himachal Abhi Abhi देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ avantikakhatri। आज बात करेंगे कर्मचारी वर्ग को लेकर। बीते सोमवार को कार्मिक विभाग की ओर से एक notification जारी होता है। हालांकि इस notification में कुछ बातें ऐसी हैं जो बिल्कुल स्पष्ट रूप से नहीं लिखी गई हैं, मगर इस notification के आधार पर जिस मुद्दे पर सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो ये है कि Himachal Pradesh के अलग-अलग विभागों में अगले साल से सिर्फ 31 मार्च को ही 2 साल का अनुबंध सेवा काल पूरा करने वाले कर्मचारी नियमित होंगे, क्योंकि इस notification में कहीं पर भी 30 सितंबर का जिक्र नहीं किया गया है, जिससे ये माना जा रहा है कि प्रदेश सरकार ने 30 सितंबर को जिस तरह से पहले कर्मचारी नियमित होते थे उस व्यवस्था को समाप्त कर दिया है। मार्च 2024 से उपलब्ध पदों के हिसाब से ही कर्मचारी नियमित होंगे, ये भी इस notification में कहा गया है। नियमित करने के लिए अनुबंध पर नियुक्ति के समय की वरिष्ठता ली जाएगी, ये भी notification में हालांकि कहा गया है। यानी कि अगर हम मोटे तौर पर बात करें तो सुख सरकार ने 2 साल का अनुबंध सेवा काल पूरा करने वाले कर्मचारियों के लिए नियमितीकरण की व्यवस्था में थोड़ा बदलाव कर दिया है। प्रदेश में अभी 2 साल का अनुबंध सेवा काल कर, पूरा करने वाले कर्मचारियों को 31 मार्च और 30 सितंबर को नियमित किया जाता रहा है, मगर अब केवल एक बार ही कर्मचारी नियमित होंगे। अगर जो notification उस, अ, बीते सोमवार को जारी हुई है उस आधार पर हम बात करें, क्योंकि उसमें 30 सितंबर को लेकर कोई आगे जिक्र नहीं किया गया है। हाँ, एक संभावना यहाँ पर, क्योंकि हम कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं कुछ बातें इस notification में स्पष्ट नहीं है, तो एक संभावना जरूर ये बनती है कि हो सकता है सरकार 30 सितंबर को लेकर बाद में कोई notification जारी करे, लेकिन अभी तक ये कंफ्यूजन बना हुआ है और इस कंफ्यूजन में जो सबसे पहले पॉइंट पर डिस्कशन हो रहा है वो यही पॉइंट है कि अब साल में एक ही बार कर्मचारी नियमित होंगे, क्योंकि सरकार की ओर से, विभाग की ओर से अभी अभी इस पर कोई स्पष्टीकरण नहीं आया है। 4 दिन मसले को बीत गए हैं, तो माना यही जा रहा है कि शायद यहाँ पर व्यवस्था परिवर्तन हो चुका है और अब नियमित कर्मचारी एक साल में एक बार ही होंगे। और जिस तरह से कर्मचारियों के नियमितीकरण की ही अगर हम बात करें तो उन्हें भी उपलब्ध नियमित पदों के हिसाब से ही यहाँ पर नियमित किया जाएगा। अगर उपलब्ध पद नहीं है तो फिर कई पात्र कर्मचारी नियमित नहीं हो पाएंगे, ये उस notification में कहा गया है। इन्हें फिर नियमित पद उपलब्ध होने के बाद दूसरी दफा जो है नियमित किया जाएगा।
साथ ही 30 सितंबर को दो साल का अनुबंध सेवाकाल पूरा करने वाले कर्मचारियों को नियमित होने के लिए अगले वर्ष 31 मार्च तक का इंतजार करना पड़ेगा। अगर साल में एक बार ही नियमितीकरण की, अ, का, किया जाता है तो फिर अब जाहिर सी बात है कि, अ, यहाँ पर देखिए वरिष्ठता का आधार भी बनाया गया है, लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये जो नई व्यवस्था है, अगर साल में एक बार ही कर्मचारी नियुक्त, अ, नियमित होंगे तो उससे दिक्कत ये है कि सरकार पर तो वित्तीय बोझ कम पड़ेगा, लेकिन कर्मचारियों को वित्तीय नुकसान हो जाएगा। मान लीजिए, क्योंकि कुछ कर्मचारी तो ऐसे होंगे जिन्हें अपने नियमितीकरण के लिए साल भर का इंतजार भी करना पड़ सकता है, तो ऐसे में उन्हें नुकसान वित्तीय तौर पर झेलना पड़ेगा। और क्योंकि ये कर्म, क्योंकि ये फैसला ऐसा है कि कर्मचारियों को रास नहीं आ रहा है, विरोध हो रहा है, दबे, अ, वो यहाँ पर बातें इसको लेकर शुरू हो गई हैं कि ये फैसला सरकार ने सही नहीं लिया है। आज हिमाचल राजकीय अध्यापक संघ की ओर से भी सरकार को इस मसले पर जो है आप कह सकते हैं कि सरकार को कहा गया है कि इस फैसले को सरकार वापस ले। अध्यापक संघ के अध्यक्ष वीरेंद्र चौहान ने आज कई कर्मचारियों के मसलों पर बातचीत की और उन्हीं में से एक मसला ये जो नियमितकरण का है, इस पर भी उन्होंने अपनी बात रखी और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि क्योंकि देखिए notification में जिस तरह से मैंने आपको बताया कंफ्यूजन है, क्योंकि ना तो उस notification में ये बात कही गई है कि अब साल में सिर्फ एक बार कर्मचारी नियुक्त होंगे और ना ही उस notification में 30 सितंबर की कोई तारीख दी गई है, केवल 31 मार्च का उसमें जिक्र हुआ है। notification, अ, में, अ, कहीं ना कहीं ये जिक्र हुआ है कि जो regular होंगे कर्मचारी उनके लिए क्या कुछ इंस्ट्रक्शन रहेंगे, किस तरह से वो अब आगे, अ, नियमित होंगे। 2000 जो आपका ये चौबीस, अ, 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 पच्चीस जो फाइनेंशियल ईयर होगा। लेकिन जाहिर सी बात है कि स्पष्टीकरण नहीं है कि क्या पिछली व्यवस्था को सरकार ने पूरी तरह से खत्म कर दिया है, क्या 31 सितंबर वाला यहाँ पर अब नियमितीकरण जब होता था वो 30 सितंबर क्या वो नहीं होगा। ये कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है और ये कंफ्यूजन कर्मचारी वर्ग में भी है। लेकिन जो चर्चा, क्योंकि इस notification के आधार पर यही माना जा रहा है कि व्यवस्था को बदल दिया है, तो अध्यापक संघ भी इसका एक तरह से विरोध कर रहा है। वीरेंद्र चौहान की ओर से भी साफ यही कहा गया कि अगर ऐसा सरकार फैसला लेती है तो ये पूरी तरह से गलत है और इससे कहीं ना कहीं कर्मचारी वर्ग नाराज भी है और उन्हें नुकसान भी होगा। इसलिए सरकार से इस मसले पर लिखित तौर पर बात की जाएगी और मा-, उन्हें, अ, उनसे ये उम्मीद की जाएगी कि सरकार अपना ये फैसला बदले। क्या कुछ कहा है यहाँ पर आ, आ, उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं।
कि contractperiod क्या रेगुलेशन का मुद्दा है। आपने चर्चा में भी अभी देखा, दो दिन पहले कुछ सरकार अपने हिसाब से काम करती है, कुछ चीज़ें अच्छी होती है, कुछ चीज़ें जो है वो कर्मचारियों के खिलाफ भी होती है। अगर कोई चीज़ें कर्मचारियों को ठीक नहीं सूट करी है तो कर्मचारी संगठनों का दायित्व तो बनता है कि उसको सरकार तक या मीडिया के माध्यम से या रिप्रेजेंटेशन के माध्यम से सरकार तक पहुंचाए, उसको दुरुस्त करने का काम करे। दो साल के contractperiod में दो बार रेगुलेशन हमारी Himachal Pradesh के कर्मचारियों की होती थी, एक इकतीस मार्च के पीरियड में, एक तीस सितंबर में। अभी एक notification चार दिन पहले हुई है, तीन दिन पहले, जिसमें कहा कि इकतीस मार्च के कट ऑफ डेट में ही एक अप्रैल से रेट्रोस्पेक्टिवली नहीं करेंगे, रेट्रोस्पेक्टिवली डेट से होगी और वो एक बार ही होगी। अब वो कुछ जो notification है मैं उसको दो बार पढ़ चुका हूँ, हालांकि वो कुछ कंफ्यूजन उस notification में खुद भी है। उसमें सिर्फ या तो सरकार ये बोलने का प्रयास कर रही है कि जो हमारी इकतीस मार्च को जिनके दो साल पूरे हुए हैं उनके लिए ये ये पैमाने हो गए रेगुलेशन के दो हज़ार चौबीस में, या सरकार ये बोलना चाह रही है कि उसमें ये भी कहीं नहीं लिखा है कि उसके बाद सितंबर दो हज़ार चौबीस में जिनका टेन्योर पूरा हो रहा दो साल का, उनके लिए भी यही मापदंड रहेंगे। वहाँ सरकार साइलेंट हो गई है। तो अपने आप में ये notification कंप्लीट नहीं है। अगर इसका कहीं ये मतलब है कि एक बार ही रेगुलेशन होनी है दो साल में, तो वो गलत है। इसके लिए हम लिखित रूप में सरकार के समक्ष रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं कि दो साल का जो था, साल में दो बार, एक इकतीस मार्च एक सितंबर वाला, उन दोनों को जो है यथावत रखा जाए, उससे कर्मचारियों में रोष है।
तो देखिए, सरकार की ओर से जारी इस notification को लेकर कंफ्यूजन तो है ही, लेकिन अगर जो बात चर्चा में चल रही है वही बात धरातल पर उतरती है तो जाहिर सी बात है इससे कर्मचारी वर्ग काफ़ी खफा नजर आ रहा है। अब देखना यह है कि सरकार की ओर से इस पूरी notification को लेकर विभाग की ओर से क्या स्पष्टीकरण आता है। खैर, इसके अलावा कर्मचारियों के और भी कई मुद्दे हैं। देखिए, सुख सरकार अपने एक साल के कार्यक्रम को लेकर बड़ा समारोह करने जा रही है, लेकिन हिमाचल की सियासत में कर्मचारियों को, खासतौर पर सरकारी कर्मचारियों के बारे में ये कहा जाता है कि वो यहाँ की रीढ़ की हड्डी हैं। कांग्रेस अगर सत्ता में आई तो उसके पीछे की बड़ी वजह भी कर्मचारी थे। ओपीएस का मसला ऐसा प्रदेश में उठा कि बीजेपी मिशन रिपीट नहीं कर पाई और कांग्रेस सत्ता पर काबिज हो गई। लेकिन ओपीएस के अलावा भी कर्मचारियों के बहुत सारे मसले हैं। अभी भी सरकार पर बहुत सारी देनदारियां हैं और प्रदेश की वित्तीय स्थिति ऐसी है कि लगातार कहीं ना कहीं कर्मचारियों की जो देनदारियां हैं उसे चुकाने में सरकार विफल रह रही है। कुछ समय पहले सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने ही खुद ये बात कही थी कि कर्मचारियों की देनदारियां बहुत सारी हैं, हमें उसके बारे में मालूम भी है, लेकिन देनदारियां चुकाने में थोड़ा समय लग सकता है।
मगर आपको बता दें कि यहाँ पर क्योंकि सरकार एक साल का जश्न मनाने जा रही है तो कर्मचारियों ने भी अपनी बात रखी और उन्होंने साफ कहा कि देखिए, सरकार तो जश्न मना रही है, लेकिन हमारा जश्न अधूरा रह जाएगा क्योंकि अभी भी हमारी बहुत से देनदारियां ऐसी हैं जो सरकार के पास फंसी हुई हैं, बहुत सा पैसा सरकार के पास फंसा हुआ है। राजकीय अध्यापक संघ के प्रदेशाध्यक्ष virenderchauhan ने साफ कहा कि सरकार खुद एक साल का जश्न मना रही है, लेकिन कर्मचारियों की देनदारियों को भी चुकता किया जाए। उन्होंने साफ तौर पर यहां पर बात रखते हुए कहा कि सरकार को ये नहीं भूलना चाहिए कि कर्मचारियों की वजह से ही वो सत्ता में आए हैं, इसलिए इस एक साल के जश्न के मौके पर सरकार को कर्मचारियों को लेकर कोई बड़ा ऐलान तो जरूर करना चाहिए। जो DA एरियर की घोषणा है उसे सरकार को अमली जामा पहनाना चाहिए। जो DA एरियर कर्मचारियों का मिलना है उसको लेकर सरकार बड़ा ऐलान करे ताकि कर्मचारी वर्ग भी जश्न मना सके, क्योंकि जितना समय गुजरता जाएगा सरकार पर ये बोझ देनदारियों का और बढ़ता जाएगा और कहीं ना कहीं कर्मचारी वर्ग की परेशानी भी। क्या कुछ कहना है DA एरियर को लेकर कर्मचारी वर्ग का, ये सुनवाते हैं।
आ, मांग भी करता हूं सरकार से कि सरकार एक बहुत बड़ा जश्न मनाने जा रही है एक साल का, लेकिन कर्मचारियों को बहुत उम्मीदें होती है सरकार से। कर्मचारी सरकार की रीढ़ की हड्डी है। हाँ, ये बात सही है कि सरकार बड़े उतार चढ़ाव के दौर से गुजरी है एक साल में, और हमने भी सरकार को नहीं छेड़ा। सरकार की कुछ कर्मचारियों के प्रति जो लाइबिलिटीज कर्मचारियों की है उसके बारे में भी बोलना मुझे लगता है बड़ा ज़रूरी है, आ, क्योंकि ये ऐसी लाइबिलिटी है जो बढ़ती जाएगी। पीछे पिछली जब हमने जब एमसी का चुनाव था तब भी हमने माननीय मुख्यमंत्री महोदय के समक्ष बात रखी कि कर्मचारियों का DA पेंडिंग है, कि वो पिछली सरकार का है, इस सरकार का है, ये मैटर नहीं करता है कि कर्मचारियों का अगर DA पेंडिंग है तो DA तो देना ही पड़ेगा और अभी एरियर देना पड़ेगा, उसको तो आप इग्नोर नहीं कर सकते। अभी भी पिछले पे कमीशन की बहुत सारी एनोमली कर्मचारियों की खड़ी है, बहुत सारे जो उनकी देनदारियां वो खड़ी है, उसमें हमारी पे कमीशन की जो बकाया राशि हमारी बचती है एरियर का, वो उसका भुगतान भी होना है, एनोमली जो है उसको ठीक भी करना है। साथ ही साथ हमारा 12% जो है वो DA की बकाया राशि है और जनवरी में 4% और 16 हो जाएगा। तो मैं ऐसे उम्मीद करता हूं कि सरकार जब एक इतने बड़े जश्न में जा रही है तो निश्चित तौर पर कर्मचारियों को एक जरूर तोहफा मिलेगा, क्योंकि जो एनपीएस के कर्मचारी थे उनको सरकार ने एक तोहफा दिया, उनको ओपीएस में लाया, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा, उससे कहीं ज़्यादा, डेढ़ लाख से ज़्यादा, 2 लाख के आसपास कर्मचारी ऐसे हैं जो ओपीएस में ऑलरेडी थे पहले से, और 2.5 लाख पेंशनर्स जो पेंशनर्स हैं हमारे पास जो ओपीएस में थे, उनको कुछ सरकार की तरफ से कुछ ज़्यादा जो है वो एक तोहफा नहीं मिला है। और मुझे उम्मीद है और मैं मांग करता हूं माननीय मुख्यमंत्री से कि इस जश्न के तौर पे Himachal Pradesh के कर्मचारियों को एक बड़ी सौगात आप दे, DA के रूप में या उनका एरियर के रूप में दे, उसकी हम मांग करते हैं। और मिलके भी हम जो है एक दो दिन में माननीय मुख्यमंत्री के समक्ष लिखित रूप में इस मांग को रखेंगे, क्योंकि मांगना भी हमारा दायित्व है, मांगना भी हमारे को ही पड़ेगा, कोई और मांगे ना मांगे, हम मांग भी लेते हैं, हम बोल भी लेते हैं। और बाकी सरकार ने अभी तक जो काम किया उसमें हमारी प्रतिक्रिया यही है कि सरकार अच्छा काम कर रही है।
तो सुना आपने यहाँ पर क्या कुछ कर्मचारियों का कहना है। अब देखना यह है कि मांग कर्मचारियों की ओर से कर दी गई है कि DA की किश्त सरकार इसे एक साल के जश्न में कर्मचारियों को दे, जारी करे। अब देखना यह है कि सुख सरकार कर्मचारियों की मांगों को लेकर क्या कोई बड़ा फैसला लेती है या फिर नहीं। और दूसरा बड़ा मुद्दा, उस पर आप अपनी राय जरूर रखिएगा। ये जो कर्मचारियों को रेगुलर करने की बात कही जा रही है साल में एक बार, अगर ऐसा होता है तो आप इसे किस तरह से देखते हैं, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और इसी के साथ फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त, नमस्कार।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल कांगड़ा हिमाचल।